नमस्कार, आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा। भगवान भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करे। वैसे तो मैं वीडियो बनाने की तैयारी कर रहा था, मगर अचानक से ये बेटा मुझे मिलने के लिए आया और बोला मुझे कि मुझे आपकी चैनल पे कुछ बात करनी है। लाख मना करने पे भी नहीं माना वो, माता पिता भी सामने बैठे हैं उनके। कुछ लोग चैनल पे आके बोलते हैं ये उपाय से कुछ नहीं होता है। बहुत सारी कमेंट आती है, ये उपाय से कुछ नहीं होता है, बकवास है। अब ये बच्चा ही बताएगा कि उनके जीवन में क्या हुआ था। उनके माताजी ने मुझे फोन किया था, कॉल किया था, मैसेज किया था मुझे। वैसे तो गुजरात से ही है, मगर डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है मेरे गांव से। डेढ़ सौ किलोमीटर दूर से खुद की गाड़ी लेके माता पिता के साथ में आए। अब जयेश भाई, नाम क्या है आपका? जयेश भाई। जयेश भाई बताएंगे कि कहाँ से आया है, क्या उनके जीवन में हुआ था, कौन से कौन से उपाय मैंने उनको दिए थे और कैसे फायदा हुआ था, ये जयेश भाई आपको बताएंगे। जयेश भाई।
नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आप सभी को शुभ रात्रि। आज के ये दिन खास मेरी तो सबसे पहले मैं एक बहुत बड़ी उपलब्धि मानूंगा कि मैं यहाँ पर कैसे पहुँचा। मैं गुरुजी से आज स्पेशल मिलने के लिए आया हूँ। वैसे मेरा नाम,
जयेश भाई, एक एक रिक्वेस्ट करता हूँ जयेश भाई, प्लीज गुरुजी शब्द का मत, गुरुजी ना बोले, अंकल बोले।
देखो ऐसा है कि अभी तो मैं भी पहले अंकल भी नहीं, मैं तो आपको भाई भी नहीं बोल रहा था। अभी तो ये मेरे जीवन का चमत्कार ही है जो आपको गुरुजी बोल रहा है, ठीक है। दूसरी बात कि मैं पहले तो मैं मेरा नाम बता दूं, मैं जयेश जोशी जूनागढ़ से यहाँ आया हूँ। हमारे नज़दीक राजकोट, इसके आगे वांकानेर गांव, यहाँ से हमारे गुरुजी ये इसका यहाँ पर निवास स्थान है। और मैं आज गुरुजी को ही ढूंढते ढूंढते मतलब इसको ही एड्रेस पूछ के मैं सीधा यहाँ पर आ गया। अच्छा, मेरा यहाँ आने का भी एक कारण था। क्या कारण था? मैं पहले मेरे जीवन के पिछले हिस्से में आप सबको ले जाना चाहता हूँ।
एक मिनट जयेश भाई, गुजराती है, शायद हिंदी में कोई शब्द गलत बोल जाए तो क्षमा करना, ठीक है? बताइए इस पर।
हाँ, तो मैं जयेश जोशी जूनागढ़ से यहाँ पर आया था, आया हूँ। ऐसा है कि मेरे पिछला जीवन जो, जो कि ये तो मुझे शेयर नहीं करना चाहिए, फिर भी मैं आप सभी के, आप सभी को मैं शेयर इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको भी कुछ पता चले। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि मैं इससे पहले बहुत मतलब बहुत प्रॉब्लम में था। जो प्रॉब्लम मैं आपको शेयर करूं तभी तो मतलब मुझे भी डर लग रहा है कि मैं आपको कैसे शेयर करूं। मतलब मैं मेरी ज़िंदगी पूरी एकदम आप समझो कि मैं लास्ट में आत्महत्या ही करने वाला था, वहां तक मेरा था। इसके बाद ऐसा हुआ कि मेरा ये जो, जो भी मैं मेरी लाइफ में ये जो व्यसन था, फिर बहुत सारा कुछ हुआ, तो ये सब मेरी माता जी को पता चला, जो अभी फिलहाल मेरे सामने ही है। मेरी माता जी को पता चला, फिर मेरी माता जी भी गुरु जी के सभी वीडियोस अपने यूट्यूब में देख रहे थे और गुरु जी ने जो वीडियोस में अपने नंबर भी एक दो वीडियोस में डाले थे, तो मेरे माता जी ने गुरु जी का कांटेक्ट किया। इसके बाद हुआ ऐसा, अच्छा मैं और एक बात बताऊं, बता दूं बीच में कि ये गुरुजी के वीडियो मैं भी देखता था, पर आप, आप बुरा मत लगाएगा, पर मेरी भी बहुत ऐसी कमेंटें थी जो मैं ये गुरुजी को कहता था कि आप ये सब बंद करो, ये सब गलत है, इससे कुछ फायदा नहीं हो रहा है, या ये सब बकवास है, ऐसा बहुत बहुत मैंने कमेंट की है, बहुत वीडियोस में मैंने कमेंट की, और मैं कभी वीडियो पूरा देखता भी नहीं था, और शुरू होने से पहले पहली कमेंट मेरी थी कि चलो ये वीडियो आप मत देखो, ये बकवास है, ये सब। मैं सोच रहा था कि ये मेरी कमेंट पढ़ के और बहुत लोग भी ऐसा सोचेंगे और ये वीडियो ना देखे, ऐसा पहला मेरे माइंड सेट था। इसके बाद हुआ कि मेरी माताजी ने गुरुजी का एक वीडियो देखा, गुरुजी के नंबर लिए, फिर गुरुजी से कांटेक्ट मोबाइल में बात की। गुरुजी से बात की कि मेरा बेटा इस परिस्थिति में से गुजर रहा है, वो कुछ कर नहीं रहा है, काम धंधा ठीक से चल नहीं रहा है और पैसों का मतलब एकदम पूरा व्यय हो रहा है। ऐसा हुआ। बाद में गुरुजी ने, मुझे तो ये पता भी नहीं था, ये तो बाद में मुझे पता चला, पहले तो मुझे पता भी नहीं था। और गुरुजी ने केवल मेरी माता जी को, जो आप गुरुजी के वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, बहुत वीडियोस में ऐसा है कि आप ये करो तो ये हो जाएगा, वो करो तो वो हो जाएगा, और गुरुजी सभी वीडियोस में ये भी बता रहे थे। इसके बाद मैंने सभी वीडियोस देखे, गुरुजी ये भी बता रहे हैं कि देखो ये सभी को असर नहीं करता, धीरे धीरे असर करता है, कैसे लोगों को असर करता है, कितनी देरी से असर करता है, ये सब गुरुजी अपने वीडियो में बता ही रहे हैं।
फिर ऐसा हुआ कि मेरी माताजी ने गुरुजी से कांटेक्ट करने के बाद गुरुजी ने उसको भी कुछ ऐसे उपाय दिए, जैसे कि मेरी माताजी ने को कहा था कि आप सोमवार के दिन शिव जी की इस प्रकार से पूजा करो, मंगलवार के दिन ये प्रकार से पूजा करो, ऐसे एक दो आइडियाज उपाय गुरुजी ने दिए थे। ये मेरी माताजी ने शुरू किए और इसके फलस्वरूप आप नहीं मानेंगे, पचास दिन के अंदर ही मेरा ये पूरा Lifestyle चेंज हुआ। अच्छा, मैं तभी ये नहीं सोच रहा था कि ये सब गुरुजी का कमाल होगा या भगवान, मैं तो यही सोच रहा था कि ये तो सब मेरे किए किराए पे चल रहा है, पर नहीं, ऐसा नहीं है। मैं फिर एक दिन मैंने गुरुजी के वीडियोस देखे और मेरी माताजी ने मुझे बिठाए और कहा कि देखो इस प्रकार से ये सब हुआ है और इसके फलस्वरूप आज मेरा सभी पचास दिनों के अंदर ही मेरा, मैं बता दूं कि मेरा बहुत बुरा व्यसन था वो भी छूट गया है। अच्छा, मेरी और भी बहुत सारी मानसिक जो बोलते हैं बीमारियां जो अभी के समय में आती है, जैसे कि बाहर ऐसे ही घूमना, कुछ काम में ध्यान न लगाना, काम नहीं करना, पैसे का व्यय करना, ये सब मेरी जो बीमारियां है वो भी दूर चली गई। अभी मैं बहुत बढ़िया अच्छे से एक अपने खुद के धंधे बिजनेस पर मैं काम करने लगा हूँ। उसके उपरांत ये सब होने के बाद थोड़े बहुत पैसे भी मैंने इकट्ठा कर लिए, बचाने लगा हूँ। अच्छा, ये सब होने के बाद जब मुझे पता चला कि ये गुरुजी का ही उपाय था और ये उपाय से ही ये सब हो रहा है, मेरा आप नहीं मानोगे, मेरा बहुत कम टाइम में बहुत बढ़िया फायदा हुआ है। तो ये सब फायदा होने का हो, ये सब फायदा होता ही मैंने यही सोचा कि बस अब गुरुजी से हमें मिलना है।
अब सुनिए जयेश भाई, मैंने आपकी माता जी को उपाय दिए थे, सिर्फ मैंने रास्ता बताया था।
जी।
ये जो जो हुआ आपके जीवन में, जो जीवन में बदलाव आए, जो आपके नशे थे वो नशे छूट गए, सिर्फ और सिर्फ आपकी माता जी की श्रद्धा, विश्वास और भरोसा था।
जी।
पूरे भरोसे के साथ आपकी माता जी ने जो उपाय किए, इसके लिए बहन जी मैं भी आपको धन्यवाद बोलता हूँ। आप आइए, कैमरे पे आइए, आप नहीं आना है आपको, ठीक है, कोई बात नहीं। जयेश भाई, कुछ लोग अब भी कमेंट करेंगे कि ये सब पूरा प्रोग्राम फिक्स किया हुआ होगा, ये प्रोग्राम फिक्स किया है। दोस्तों, मुझे मालूम भी नहीं था कि जयेश भाई मुझे मिलने आ गए। वांकानेर पहुंचने के बाद उसने मुझे कॉल किया कि हम वांकानेर में हैं, आप कहाँ हैं। मैं तो मेरा नया मकान बन रहा है वहाँ था, अभी कपड़े भी मैंने चेंज नहीं किए हैं। जयेश भाई निकलने की जल्दी कर रहे हैं, तो मैं बोला चलो जयेश भाई, उसकी जिद थी कि आपकी चैनल पे मुझे आना है।
दोस्त खुश रहे, प्रसन्न रहे, भगवान भोलेनाथ तेरी सहाय अवश्य करेंगे। बस दोस्तों, आपने जयेश भाई को सुना, कमेंट में जय श्री राम लिखा, वीडियो के अंत तक सभी मेरे साथ बने रहे, खुश रहे, प्रसन्न रहे। भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूरी करे। धन्यवाद। वंदे मातरम।